हेलो फेरेंस, आज फिर मैं आपके साथ मेरे ट्यूशन की विडियो शेयर करने जा रही हूँ क्योंकि आज मैं मेरे स्टूरेंस को यूज ए एन आन का करसेप सिखा रही हूँ मैंने सोचा कि आपके साथ भी ये करसेप शेयर कर लूँ आपको भी helpful रहेगा आपके बच्चों को सिखाने के लिए मनस्वीनी यह दिखुई क्या है this say this is apple है न यह यहाँ पर क्या करना है हमको a या and लगाना है क्या करना है and कब लगाते है a, e, i, o और u यह जो vowels है न यह जो vowels वाले word आएंगे तब हम क्या लगाते है and लगाते हैं क्या लगाते है हम an, and, yes तो यहाँ पर a आया है रहे a वाला word है न, apple तो यहाँ पर क्या आएगा an, and this is an apple तो बेटा यहाँ पर देखो second में क्या है this is this is mango तो यहाँ पर क्या है आप बताओ a आया यह जो आया आया पर a yes, right a here okay, right yes now third one this is fish तो यहाँ पर क्या है आया यह जो आया आया a a आया आया, right yes this is this is egg egg तो यहाँ पर क्या है आया n an an क्या है आया an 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 now six वाला देखो क्या है this is dash kite ड़ी क्या रहिँ थे रचा की आदा यहाँ पर गपर अ रचाय क्या आया ा a तक से A लिख देना है क्या लिख देना है? This is this is orange तो क्या लिख होगी आप यहां पर? A, N, N very good A, N, N Now this is this is chair so यहां पर क्या आएगा? A आएगा यहां आएगा यहां आएगा बेटा? A Yes A आया न, क्यों क्यों आया यह? क्योंकि यहां पर वर नहीं है consonant है इसले न, है कि नहीं? समझा आपको मनसुनी Yes, okay तो देखो किस तरह से मनसुनी आपके सामने यहां पर सारे करेकर दी है, देखो कैसे लिख दिया आप इसको समझ में आया है आया होप सो आपको भी अच्छी तरह से समझ में आया हो, आप भी अपने बच्चों को इस तरह से करके देखो